ये आकाशवाणी है। अब आप हरीश संतोष से समाचार सुनिए। वित्त मंत्री पी चिदम्बरम ने कर भुगतान न करने वालों के लिए माफी की कोई योजना लाने से इनकार करते हुए आगाह किया है कि ऐसे लोगों से कर वसूली के लिए आंकड़े इकट्ठे किए जा रहे हैं। श्री चिदम्बरम ने पीटीआई को एक इंटरव्यू में बताया कि आयकर के मामले में अब तक किसी को माफी नहीं दी गई है। उन्होंने स्पष्ट किया कि किसी भी श्रेणी के व्यक्ति पर बजट में कर का कोई बोझ नहीं डाला गया। केवल ऐसे बयालीस हजार आठ सौ लोगों पर दस प्रतिशत सरचार्ज लगाया गया है जिनकी सालाना आमदनी एक करोड़ रुपए से ज्यादा है। वित्त मंत्री ने इन आशंकाओं को खारिज किया कि ये कर एक वर्ष के बाद भी जारी रहेगा। उन्होंने कहा कि पहले भी इस तरह के सरचार्ज लगाए गए हैं और बाद में उन्हें हटा दिया गया। श्री चिदम्बरम ने इस संबंध में नकद अंतरण कर और फ्रिंज लाभ कर का हवाला दिया, जिन्हें बाद में हटा दिया गया था। वित्त मंत्री पी चिदम्बरम कल रात गूगल प्लस हैंगआउट के जरिए केंद्रीय बजट 2013-14 पर लोगों से रूबरू होंगे और उनके सवालों का जवाब देंगे। वीडियो कॉन्फ्रेंस के लिए रात आठ बजे का समय तय है। ये पहला मौका होगा जब कोई केंद्रीय मंत्री नागरिकों से बातचीत के लिए किसी ऑनलाइन मंच का इस्तेमाल करेगा। योजना आयोग के उपाध्यक्ष मोंटेक सिंह अहलूवालिया ने कहा है कि अगले वित्त वर्ष के लिए छह दशमलव पांच प्रतिशत की आर्थिक विकास दर का अनुमान लगाया जाना सही है। आज एक समाचार चैनल से साक्षात्कार में श्री अहलूवालिया ने कहा कि सरकार ने आर्थिक सुस्ती को दूर करने के लिए सही कदम उठाए हैं, इसलिए छह दशमलव पांच प्रतिशत की आर्थिक विकास दर हासिल कर पाना मुश्किल नहीं होगा। भारतीय जनता पार्टी ने आज कहा कि आतंकवाद के खिलाफ पूरी ताकत के साथ लड़ना जरूरी है और इस समस्या से निपटना केंद्र और राज्य सरकारों की सामूहिक जिम्मेदारी है। पार्टी ने आज नई दिल्ली में अपनी राष्ट्रीय परिषद की बैठक में पारित किए गए राजनीतिक प्रस्ताव में कहा कि उसे आतंकवाद से निपटने के लिए राष्ट्रीय आतंकवाद निरोधक केंद्र एनसीटीसी के गठन को लेकर सैद्धांतिक रूप से कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन इसका अधिकार क्षेत्र और इसकी शक्तियां संवैधानिक ढांचे के दायरे में रहनी चाहिए। प्रस्ताव में कहा गया है कि उच्च स्तर पर सांठगांठ के कारण ही घोटाले और भ्रष्टाचार हो रहे हैं। सूचना और प्रसारण मंत्री मनीष तिवारी ने गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी पर टिप्पणी करते हुए कहा है कि पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने गुजरात में वर्ष 2002 में हुए दंगों के संदर्भ में श्री मोदी को राजधर्म की याद दिलाई थी। श्री तिवारी ने सोशल नेटवर्किंग साइट ट्विटर पर कहा कि वर्ष 2004 के आम चुनाव में एनडीए की पराजय के लिए श्री वाजपेयी ने गुजरात के दंगों को ही जिम्मेदार ठहराया था। श्री तिवारी ने कहा कि वर्ष 1974 में तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के नेतृत्व में देश ने अपना पहला शांतिपूर्ण परमाणु परीक्षण किया था। बाद में कांग्रेस सरकारों ने इसे आगे बढ़ाया और प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने परमाणु क्षेत्र में एक छत्र राज बनाए रखने की दुनिया की बड़ी ताकतों के प्रभुत्व को खत्म किया। रक्षा राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह ने कहा है कि 36 अरब रुपए के अगस्ता वेस्टलैंड हेलीकॉप्टर सौदे में दोषी पाए जाने वाले लोगों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई होगी।
आज अमृतसर में उन्होंने कहा कि सीबीआई इस मामले की जांच कर रही है और जल्द ही अपनी रिपोर्ट पेश करेगी। जम्मू कश्मीर में दो भारतीय सैनिकों का पाकिस्तान द्वारा सर कलम किए जाने के बारे में उन्होंने कहा कि सीमा पर और सैनिक तैनात किए गए हैं और हमारी सेना किसी भी तरह की स्थिति से निपटने के लिए तैयार है। राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी बांग्लादेश की तीन दिन की राजकीय यात्रा पर आज दोपहर बाद ढाका पहुंचे। हवाई अड्डे पर बांग्लादेश के राष्ट्रपति जिल्लुर रहमान ने उनकी अगवानी की। श्री मुखर्जी का समारोह पूर्वक स्वागत हुआ। ढाका आगमन के तुरंत बाद राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ढाका से कुछ दूरी पर स्थित सावर पहुंचे, जहां उन्होंने राष्ट्रीय स्मारक पर उन्नीस सौ इकहत्तर के मुक्ति संग्राम के शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की। भारत के राष्ट्रपति का पदभार संभालने के बाद श्री प्रणब मुखर्जी की ये पहली सरकारी विदेश यात्रा है। सोमवार को उन्हें उन्नीस सौ इकहत्तर के मुक्ति संग्राम में योगदान के लिए बांग्लादेश मुक्ति संग्राम सम्मान दिया जाएगा। हैदराबाद में ऑस्ट्रेलिया के साथ दूसरे क्रिकेट टेस्ट मैच के दूसरे दिन भारत ने पहली पारी में एक विकेट पर 311 रन बना लिए हैं। चेतेश्वर पुजारा एक सौ बासठ और मुरली विजय एक सौ उनतीस रन बनाकर नॉट आउट हैं। पुजारा और विजय ने दूसरे विकेट के लिए रिकॉर्ड दो सौ चौरानवे रन की नाबाद साझेदारी की। भारत ने अब तक चौहत्तर रन की बढ़त ले ली है। ऑस्ट्रेलिया ने पहली पारी नौ विकेट पर दो सौ सैंतीस रन बनाकर घोषित कर दी थी। आकाशवाणी से मैच के तीसरे दिन का आंखों देखा हाल कल सवेरे नौ बजकर बीस मिनट से सुना जा सकेगा। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।